नमस्कार दोस्तों, महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना के करीब ढाई दशक पुराने रिश्ते समाप्ति के कगार पर पहुँच गए हैं। अब इस संबंध विच्छेद में कुछ औपचारिकताएँ बाकी हैं। जैसे शिवसेना का जो केंद्र में मंत्री है arvind sanwant, वो अपने पद से इस्तीफा देगा। नासिक में, मुंबई में और कुछ दूसरी जगहों पर जहां-जहां भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना के मिले-जुले मेयर हैं और जहां नगर निगमों में वो साथ-साथ स्थानीय सरकार चला रहे हैं, वहां भी उनका संबंध विच्छेद होगा। और इसके बाद शिवसेना आगे बढ़ेगी। जो शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे का सपना है कि वो अपने पुत्र को या किसी शिव सैनिक को मुख्यमंत्री बनाए, वो उसके लिए अब स्वतंत्र है, किसी को भी मुख्यमंत्री बना सकते हैं अगर Congress और NCP उनको सपोर्ट करे तो। क्योंकि 10 नवंबर की शाम को यानी रविवार को भारतीय जनता पार्टी का एक प्रतिनिधिमंडल देवेंद्र फडणवीस और चंद्रकांत पाटिल की सरपरस्ती में राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी से मिला और उन्होंने स्पष्ट कर दिया कि हम महाराष्ट्र में सरकार नहीं बनाने जा रहे हैं क्योंकि हमारे पास बहुमत नहीं है। पिछले 18 दिन से शिवसेना का लगातार ड्रामा चल रहा था। वो इस बात के लिए भारतीय जनता पार्टी पर लगातार दबाव बनाए हुए थी कि पहले ढाई साल के लिए शिवसेना के मुख्यमंत्री को वो स्वीकार करे। भारतीय जनता पार्टी ने इससे स्पष्ट इनकार करते हुए साफ कर दिया था कि पाँच साल के लिए मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी का ही रहेगा। उद्धव ठाकरे हों, संजय राउत हों या दूसरे नेता हों, सबका ये कहना था कि अमित शाह ने उद्धव ठाकरे के साथ मुलाकात में 50-50 पार्टनरशिप की बात कही थी, लेकिन देवेंद्र फडणवीस ने यह साफ कर दिया था कि उनके नितिन गडकरी से भी बात हुई है, अमित शाह से भी बात हुई है। और आपको याद होगा कि देवेंद्र फडणवीस पिछले दिनों दिल्ली पहुंचकर अमित शाह से मिले थे। उन्होंने कहा कि कभी भी अमित शाह ने इस तरह का वादा उद्धव ठाकरे से या शिवसेना से नहीं किया। इसका मतलब साफ है कि शिवसेना के मन में शुरू से ही खोट थी। और देवेंद्र फडणवीस ने उस समय यह भी कहा था कि शिवसेना हमारे साथ मिलकर के चुनाव लड़ी, लेकिन वो बातचीत करती रही लगातार शरद पवार से।
वो बार बार शरद पवार के घर पर जाते थे, संजय राउत और दूसरे नेता, और उनसे परामर्श करते थे, जबकि उन्होंने एक बार भी देवेंद्र फडणवीस का फ़ोन रिसीव नहीं किया, कभी भी नरेंद्र मोदी या अमित शाह से बातचीत करने की कोशिश नहीं की और सरकार बनाने की दिशा में कभी भी उन्होंने गंभीरता नहीं दिखाई। भारतीय जनता पार्टी लगातार उसको, उसके दायित्व का बोध कराने की कोशिश करती रही और ये बताती रही कि महाराष्ट्र की जनता ने भाजपा और शिवसेना को ही जनादेश दिया है कि वो साझा सरकार बनाए। और यही बात शरद पवार भी लगातार कह रहे थे कि महाराष्ट्र की जनता ने इन दोनों को सरकार बनाने के लिए जनादेश दिया है, उनको सरकार बनानी चाहिए। लेकिन कहीं ना कहीं NCP और Congress कोई ऐसा खेल खेल रही थी जिसमें शिवसेना लगातार फंसती चली गई। कहीं ना कहीं ये संकेत शरद पवार की तरफ से उद्धव ठाकरे को दिए गए कि वो अगर भारतीय जनता पार्टी से अलग हो जाते हैं तो NCP उनके साथ सरकार में शामिल हो सकती है और Congress बाहर से समर्थन दे सकती है। और जिस तरीके से संजय राउत ने बार बार भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व की आलोचना की, मोदी को क्रिटिसाइज किया, अमित शाह को क्रिटिसाइज किया, देवेंद्र फडणवीस पर निशाने साधे, उससे भी साफ तौर पर यह लग रहा था कि शिवसेना भारतीय जनता पार्टी के साथ सरकार बनाने के प्रति बिल्कुल भी संजीदा नहीं है, बिल्कुल भी गंभीर नहीं है और वो भाजपा नेतृत्व का सम्मान तक करने को तैयार नहीं है। चूंकि अब भारतीय जनता पार्टी ने स्पष्ट कर दिया है कि वो सरकार नहीं बनाएगी, इसलिए शिवसेना अब सरकार बनाने के लिए और दूसरे दलों का सहयोग लेने के लिए स्वतंत्र है। ऐसे में NCP की तरफ से नवाब मलिक का एक बयान आया है जिसमें उन्होंने शिवसेना के सामने ये शर्त रख दी है कि वो पहले एनडीए से यानी भारतीय जनता पार्टी से अपना नाता तोड़े, एनडीए से बाहर निकले, केंद्र में जो उसका मंत्री है arvind sanwant वो इस्तीफा दे, अलग अलग नगर निगमों से वो बाहर आए, उसके बाद NCP साथ बैठेगी, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनेगा, ये देखा जाएगा कि सरकार कैसे बनेगी, किसके नेतृत्व में बनेगी। और NCP की तरफ से भी ये स्पष्ट किया गया है कि मुख्यमंत्री कौन होगा ये बैठ करके तय होगा। जबकि शिवसेना अभी भी लगातार यही कह रही है कि जो भी सरकार बनेगी वो शिवसेना की ही सरपरस्ती में बनेगी, यानी शिवसेना का ही मुख्यमंत्री होगा।
आप जानते हैं कि Congress ने अपने सभी विधायक जयपुर भेज दिए थे। अब इन बदली हुई परिस्थितियों में उन विधायकों को वापस मुंबई बुलाया जाएगा और आगे की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। NCP ने साफ कहा है कि हम अकेले फैसला नहीं करेंगे, Congress से पहले बातचीत होगी और Congress से परामर्श करने के बाद ही आगे बढ़ेंगे। उधर Congress में भी दो गुट दिखाई दे रहे हैं। एक गुट शिवसेना के नेतृत्व में बनने वाली सरकार में शामिल होना चाहता है, दूसरा गुट यानी संजय निरुपम और कुछ दूसरे कांग्रेसी इसको विनाशकारी बता रहे हैं। उनका कहना यह है कि सिद्धांत के स्तर पर, राजनीतिक आइडियोलॉजी के स्तर पर शिवसेना का और Congress का कोई मेल ही नहीं है। शिवसेना विशुद्ध हिंदुत्ववादी राजनीति करती रही है। Congress और NCP यदि शिवसेना की बनने वाली सरकार को समर्थन देते हैं तो जो उनका एक बड़ा वोट बैंक है उसको फिसलते हुए देर नहीं लगेगी। देखना यही है कि अगले कुछ दिनों में महाराष्ट्र की राजनीति किस तरह से करवट लेती है, क्योंकि मंगलवार को NCP के विधायकों की बैठक होने जा रही है, जिसकी अध्यक्षता खुद शरद पवार करेंगे। उसमें विधायकों का मन लिया जाएगा और उसके बाद NCP शिवसेना की तरफ से आने वाले किसी भी प्रस्ताव पर चर्चा करेगी। अभी तो नवाब मलिक का ये कहना है कि शिवसेना की तरफ से किसी भी तरह का कोई प्रस्ताव आया ही नहीं है और यदि पर्दे के पीछे से कोई बातचीत इनके बीच होती रही है तो वो अभी तक अनऑफिशियल है, यानी ऑफिशियल इनविटेशन या प्रस्ताव या प्रपोजल अगर शिवसेना की तरफ से आता है तब NCP उस पर विचार विमर्श करेगी और जिसके साथ उसने मिलकर के चुनाव लड़ा है यानी Congress, फिर उसके साथ परामर्श किया जाएगा और किस तरह का आगे का साझा कार्यक्रम बनता है उसके आधार पर फिर ये दोनों तय करेंगे कि शिवसेना को समर्थन दिया जाए अथवा नहीं, शिवसेना के साथ सरकार में शामिल हुआ जाए या नहीं। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो और कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को शेयर भी करें। और अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।